नमस्कार, आप देख रहे हैं RAD News. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। बिहार विशेष सशस्त्र पुलिस विधेयक 2021 को लेकर सड़क से सदन तक कोहराम मचा है। कल bihar vidhan sabha में विपक्ष के विधायकों को इसी बिल के विरोध के कारण उठा उठा कर बाहर फेंका गया और ये लोकतंत्र के लिए बेहद ही शर्मनाक घटना थी। आखिर इस बिल में क्या कुछ है, यही जानने हम पहुंचे हैं बिहार के पूर्व डीजीपी ashok_kumar_gupta जी के पास, जो इस वक्त हमारे साथ हैं। आइए जानते हैं कि बिहार विशेष सशस्त्र पुलिस विधेयक 2021 जब विधानसभा में पास हो गया है तो जनता को इसका क्या खामियाजा भुगतना होगा। सर, RAD Network में आपका बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, ये बताइए कि जिस तरह से इस बिल को लेकर कोहराम मचा, सदन की गर्मा तार तार हो गई, तो क्या है इस बिल में जो इतना विरोध हो रहा है?
सदन में क्या हुआ है ये तो प्रिविलेज का मामला है, उसके अंदर की जो भी बातें हुई हैं, घटना घटी है या इस विधेयक पर, बिहार विशेष सशस्त्र पुलिस विधेयक 2021 पर जो भी आपस में चर्चा पक्ष प्रतिपक्ष विपक्ष में हुई है, वो तो एक सदन का अपना मामला है, उस पर मैं टीका टिप्पणी नहीं कर सकता हूँ।
जी जी। हम्म।
लेकिन जहाँ तक विश-, बिहार विशेष सशस्त्र पुलिस अधिनियम, ये विधेयक जो है 2021 का, जो कल विधानसभा में देर संध्या पास भी हो गया, तो उसका प्रश्न है, यह व्यवस्था पहले से बीएमपी के नाम से चली आ रही है पुलिस बल में।
जी जी। हम्म, हम्म। जी जी।
तो बीएमपी मतलब बिहार मिलिट्री पुलिस का एक तो नामकरण बदल के बिहार विशेष सशस्त्र पुलिस बल इस बिल के माध्यम से कर दिया गया।
कर दिया। जी जी।
तो नाम बदल दिया गया है, ये तो चलिए ठीक है, क्योंकि मिलिट्री तो सेना से संबंधित नाम लगता है, तो सिविल पुलिस में राज्य पुलिस के ये अधीनस्थ यह बीएमपी थी अभी तक, तो उसका नाम बदल के बिहार विशेष सशस्त्र बल कर दिया गया है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी जी।
चलिए ठीक है, यहाँ तक ठीक है, लेकिन इसके कुछ जो प्रावधान इसमें दिए गए हैं इस बिल में, खास करके धारा सात, सात में दिया गया है कि बिना वारंट के सशस्त्र बल के पदाधिकारी गिरफ्तार कर सकते हैं।
हम्म, हम्म।
और धारा आठ है जिसमें यह प्रावधान दिया गया है, शक्ति पावर दी गई है कि बिहार विशेष सशस्त्र बल के पदाधिकारी जवान जो भी होंगे ड्यूटी में वो तलाशी ले सकते हैं बिना कोर्ट के आदेश के या वारंट के, जो भी कहिए। तो ये दो प्रावधान धारा सात और आठ में किए गए हैं। तो आम तौर पर गिरफ्तारी और तलाशी यह जिला पुलिस और पुलिस के अधीनस्थ जो राज्य के में थाना होते हैं, थाना का ऑफिसर इंचार्ज एसएचओ जिसको कहते हैं, उनको और उनके अधीनस्थ जो थाना के पदाधिकारी हैं, कनीय अवर निरीक्षक, एएसआई सहायक अवर निरीक्षक, उनको यह सब शक्तियाँ दी गई हैं सीआरपीसी के तहत।
जी जी।
सीआरपीसी में धारा एक सौ चौवन में कोई भी फरियादी कॉग्निजेबल ऑफेंस, संज्ञेय अपराध जैसे चोरी, डकैती, हत्या जैसे मामलों की शिकायत करता है थाना पर वादी जाकर कंप्लेनेंट, तो एफआईआर दर्ज किया जाता है एक सौ चौवन सीआरपीसी के अंदर। और इन्वेस्टिगेशन के दौरान सर्च, एविडेंस कलेक्ट किया जाता है, घटनास्थल का मुआयना करते हैं पुलिस के पदाधिकारी जो तो, और उसके बाद पर्याप्त साक्ष्य होने पर गिरफ्तारी करते हैं। तो सीआरपीसी में ये सब शक्ति दी गई है और यह व्यवस्था पहले से ही पूरे राज्य में उपलब्ध है।
जी जी।
जिला पुलिस एसपी के अधीनस्थ थाना है और यह काम उनके द्वारा किया जा रहा है।
जी
अब बिहार विशेष सशस्त्र बल को अगर ये शक्ति धारा सात और आठ की दी जाती है, जैसा कि बिल में प्रावधान, तो अभी तक जो पदाधिकारी उसमें हैं उनकी वैसी ट्रेनिंग नहीं हुई है।
जी जी।
इनको, इनका काम है सहायता देना जिला पुलिस को, थाना को।
जी जी। जी जी।
थाना अगर छापामारी करने जाता है अपराधियों के खिलाफ, नक्सलियों के खिलाफ, तो उसमें जो है ये सब जो है ये सहायता देने का काम करते हैं। तो इस प्रकार से बीएमपी एक ऑक्सिलियरी फोर्स है।
जी जी।
तो अभी तक उसी रूप में ये काम कर रहे हैं, पदाधिकारी हों या इनके राइफल वाले आर्म्स जो लिए रहते हैं, जो जवान हैं, उनका ये काम है।
जी।
तो ट्रेनिंग नहीं है। फिर जैसे दरोगा और एएसआई की ट्रेनिंग होती है आपको पीटीसी में, पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज में, तो ये तो प्रशिक्षित नहीं है अभी तक, आज के दिन तक।
हम्म हम्म हम्म।
तो जिनको जानकारी नहीं है उनको ये सब शक्ति दे दी जाएगी तो फिर आ, उसका दुरुपयोग हो सकता है, जिसका को भाजन जनता को, आम जनता को होना पड़ेगा।
तो इसका कोई प्रावधान मुझे ये विधेयक में नहीं दिखा कि ये प्रशिक्षित कैसे किए जाएंगे जो पदाधिकारी होंगे बिहार विशेष सशस्त्र बल के।
जी जी।
और थाना को जब ये पावर पहले से सीआरपीसी में दिया गया है गिरफ्तार करने का, चार्जशीट करने का, और ट्रायल में कोर्ट उसको सज़ा देता है अगर कोर्ट उसे दोषी पाता है, तो वैसी स्थिति में कार्रवाई कोर्ट करता है। तो एक व्यवस्था सीआरपीसी के तहत बनी हुई है।
बनी है। जी।
अब ये एक नई व्यवस्था आ रही है जो बिल के माध्यम से आएगी, तो इसके बहुत सारे कंफ्यूजन होंगे, दुरुपयोग हो सकता है, नीम हकीम खतरे जान, जो पुलिस के पदाधिकारी होंगे सशस्त्र बल के, वो काम जानेंगे नहीं, उनकी वो योग्यता नहीं, वो उनका प्रशिक्षण नहीं हुआ है उस स्तर का, तो वो ये सब कार्रवाई करेंगे। और जैसा कि दिया गया है प्रावधान, मात्र औद्योगिक प्रतिष्ठान या हवाई अड्डा या मेट्रो की सुरक्षा ही केवल काम नहीं है, विधि व्यवस्था में भी इनका हो सकता है, उग्रवादियों के खिलाफ छापामारी में हो सकता है इनका इस्तेमाल।
इस्तेमाल किया
तो ये सब पूरा एक पुलिस प्रोसेस है जिसमें पेशेवर जो निपुण और दक्ष और जानकार प्रशिक्षित पुलिस के पदाधिकारी होंगे, वही ये सब काम करने में सक्षम हैं।
सर, जिस तरह से प्रतिपक्ष के नेता लगातार इस बिल का विरोध कर रहे थे, सड़क पे उतरे कल इसके खिलाफ, सदन में जमकर हंगामा हुआ। आपने बताया कि धारा सात और आठ जो है इसका दुरुपयोग हो सकता है।
इसके अलावा एक और धारा इसमें आया है, धारा पंद्रह।
जी जी।
धारा पंद्रह कहता है कि अगर बिहार सशस्त्र पुलिस बल के पदाधिकारी अगर कोई अपराध करेंगे अपने ड्यूटी के दौरान, वो जघन्य अपराध हो या लापरवाही हो इस तरह की जिससे आम जनता को विशेष कष्ट पहुंचा है, तो ऐसे मामलों में उस पुलिस पदाधिकारी के खिलाफ कोर्ट कॉग्निजेंस नहीं ले सकता है जब तक कि कोई पुलिस का उनका सीनियर अफसर और राज्य सरकार लिखित रूप से मंजूरी नहीं दे कि हाँ ऐसे सशस्त्र बल के पदाधिकारी के खिलाफ आप कार्रवाई कीजिए कोर्ट में। तो ये बहुत बड़ा छूट एक दिया गया है। इससे जो है बिहार सशस्त्र पुलिस के जो पदाधिकारी होंगे या जो दूसरे जवान होंगे ड्यूटी पर, वो निरंकुश हो सकते हैं और इस प्रकार से फिर जनता को ही इसका को भाजन होना होगा। आज के दिन में अगर थाना पुलिस के पदाधिकारी किसी भी स्तर के हों, वो अफसर इंचार्ज हों, इंस्पेक्टर हों, डीएसपी हों या उसके ऊपर भी वरीय पदाधिकारी अगर आम जनता के खिलाफ अपने कर्तव्य के निर्वहन के दौरान कुछ जाति करते हैं, कस्टोडियल डेथ हो जाता है, पकड़ के ले जाते हैं और थाना हाजत में टॉर्चर से कभी-कभी
जी जी। मौत हो जाती है। जी जी।
जो संदिग्ध व्यक्ति को पकड़ के पुलिस ले गई है उसकी मृत्यु हो जाती है, तो एक अपराध हो गया।
हम्म हम्म हम्म।
विशेष परिस्थिति में यह हत्या का अपराध भी माना जा सकता है। तो वैसी हालत में भी जनता को या उसके परिवार के लोगों को तो ये अधिकार दिया गया है संविधान में, फंडामेंटल राइट है कि हम जाके कोर्ट में कंप्लेन कर सकते हैं, थाना में भी कर सकते हैं, कोर्ट में भी कर सकते हैं, तो जिसको कंप्लेंट केस कहते हैं।
जी जी। जी जी।
और ऐसे में मैजिस्ट्रेट को भी पावर है 202 सीआरपीसी में कंप्लेंट पर वो कॉग्निजेंस ले सकता है, संज्ञान ले सकता है और आगे ट्रायल करके अपना जो दोषी व्यक्ति है वो पुलिस के ही क्यों ना पदाधिकारी हों, उन पर कोर्ट जो है सजाएं दे सकता है। तो कोर्ट का एक सीआरपीसी में अपना पावर है, सुओ मोटो अपने भी जानकारी से अगर किसी ने कंप्लेन नहीं भी किया और कोर्ट को जानकारी मिली कि हाँ कोई ऐसी जघन्य घटना, संज्ञेय अपराध घटित हुआ है, तो कोर्ट कॉग्निजेंस खुद से भी ले सकता है।
बिल्कुल। सर, हम आपसे ये जानना चाहेंगे यहाँ पे कि आखिर सरकार जो है जब इस बिल में धारा सात, आठ और पंद्रह जो है पुलिस को जो निरंकुश बनाती है, तो आखिर नीतीश सरकार को इसकी ज़रूरत क्यों पड़ गई? क्या लगता है आपको एज ए पुलिस ऑफिसर, आप इस बिहार के पुलिस महानिदेशक जैसे पद पे रहे हैं, तो क्या लगता है कि सरकार को इसकी ज़रूरत क्यों पड़ गई?
अब सरकार को क्यों ज़रूरत पड़ी है ये तो सरकार <laughs> समझेगी, सरकार बताएगी इसके बारे में। लेकिन मैं जहाँ तक समझता हूँ एक पुलिस पदाधिकारी के रूप में, चूँकि ये सब व्यवस्था ऑलरेडी राज्य और जिला पुलिस के पास है और जो बीएमपी पहले थी, जो अब बिहार सशस्त्र पुलिस बन जाएगी, अगर इसको गिरफ्तारी और तलाशी और इस तरह के पावर दिए जाएंगे तो इसके बदले में जो स्थानीय पुलिस पदाधिकारियों की जो कमी है उसको बढ़ा के उनकी संख्या हर स्तर पर सरकार इस काम को पूरा कर सकती थी। गिरफ्तारी, सर्च या जो चार्जशीट करना अपराधियों को, अभियुक्तों को जिन्होंने अपराध किया है और कोर्ट में सज़ा होता, तो वो संख्या बढ़ाई जा सकती थी।
हम्म।
बीएमपी बिहार विशेष सशस्त्र बल अब जो हो जाएगा उसको ये पावर दिए जाने से, चूँकि उनका वो प्रशिक्षण का स्तर नहीं है, आज तक उन्होंने वैसा काम नहीं किया है, और केंद्रीय सरकार में भी ऐसी व्यवस्था सीआईएसएफ को पावर दिया गया है।
जी
सीआईएसएफ भी जो हवाई अड्डे पे रहता है या बड़े-बड़े सरकारी फैक्ट्रियों में ड्यूटी करता है सुरक्षा का काम करने का, उसको कुछ अपराध, एक लिमिटेड अपराध में ए, के लिए वो उनको पावर दिया गया है कि वो एफआईआर अपना करके इस तरह की कार्रवाई जो थाना पुलिस को पावर है सीआरपीसी में, बहुत लिमिटेड अपराधों के लिए।
जी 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 जी।
लेकिन वैसा प्रावधान इस विशेष सशस्त्र पुलिस विधेयक में नहीं किया गया है सीआईएसएफ की तर्ज पर कि किन-किन अपराधों के लिए उनको विशेष सशस्त्र पुलिस बल के पदाधिकारियों को एफआईआर और अनुसंधान, गिरफ्तारी, तलाशी के पावर दिए गए हैं, वो इसमें लिखा हुआ नहीं है। वेग है, कंफ्यूजन है, जिसका दुरुपयोग हो सकता है। एक्सेसिव एक्शन होने से जनता को अत्याचार पुलिस का सहना होगा। कई बार थाना से ही आम जनता परेशान रहती है, उन अगर वो थाना के लोग जाति करते हैं। आप सशस्त्र बल को भी ये अधिकार दे दिए जाएंगे तो और भी मतलब जनता को विक्टिमाइज किया जा सकता है उनके द्वारा। और फिर आपने साहब उनको जो है उनके खिलाफ कॉग्निजेंस का पावर भी नहीं दिया है कोर्ट को, तो फिर जनता कहाँ जाएगी?
हम्म, हम्म,
जनता विक्टिमाइज भी होगी और चुपचाप सहन भी करना होगा। और जिस पदाधिकारी ने जाति किया उस पर कोर्ट भी कार्रवाई नहीं कर सकता, चूँकि आपने विधेयक में ऐसा प्रावधान कर दिया है।
बिल्कुल। मतलब सर ये एक तरह से कि पुलिस जो बिहार विशेष सशस्त्र पुलिस होगी उसको पूरी मतलब खुली छूट देना हुआ, और कहीं ना कहीं एक जो सरकार है वो तानाशाह की ओर बढ़ रही है, जिसको चाहे वो बंद कर देगी, जिसको चाहे वो तलाशी करवा लेगी और जिसको चाहे वो है वो हिरासत में ले लेगी।
ऐसा होने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है। इससे अराजकता समाज में होगी और एक जो है डिसिप्लिन, कुशल, प्रशिक्षित जो पुलिस बल है, जो थाना के लोग पदाधिकारी हैं, उन पर एसपी का नियंत्रण है, तो कोर्ट का नियंत्रण है। They are all accountable to court also. Police officers are, थाना के जो अफसर हैं वो जुडिशियरी को अकाउंटेबल हैं, संविधान और जो प्रक्रिया है।
CM ji जी
तो आपने साहब इसमें अकाउंटेबिलिटी भी ख़त्म कर दिया है। तो ये तो माने फंडामेंटल राइट्स का और संवैधानिक अधिकार जो जनता के हैं उनका हनन भी होने की बहुत संभावना है इस विधेयक के माध्यम से।
जी
नाम बदलने में कोई दिक्कत नहीं है, आप विशेष सशस्त्र बल रखिए, जरूर रखिए, लेकिन शक्तियां जो दी गई हैं, और जब सेंटर में इन्वेस्टिगेशन की पावर वो उनके पास है नहीं।
सीएम सीएम जी जी
सीबीआई एक एजेंसी है जो थोड़े मोड़े विशेष परिस्थितियों में इन्वेस्टिगेट करती है, तो सीआईएसएफ को उन्होंने ये पावर दिया है।
करती है।
जब स्टेट में ऑलरेडी थाना है, जिला पुलिस है, व्यवस्था है, तो फिर ये बिहार बीएमपी को, बिहार सशस्त्र पुलिस बल को अब ऐसी शक्तियाँ देने की माने कोई आवश्यकता नहीं प्रतीत होती है।
सीएम सीएम नीतीश कह रहे हैं कि इस बिल के आ जाने के बाद जो पुलिस को जो है काउंटर करने का अधिकार होगा, जो होना ही चाहिए था।
<laughs> काउंटर करने का कोई अधिकार नहीं होता है। राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस होता है, वो किसी को भी उपलब्ध है, एक आम नागरिक को भी उपलब्ध है। आपके ऊपर भी कोई गोली चला के आपकी हत्या करने के प्रयास कर रहा है तो आप भी अपने डिफेंस में गोली चला सकते हैं। तो राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस तो पुलिस को भी प्राप्त है। और पुलिस के ऊपर सशस्त्र पुलिस के दल जब जाते हैं रेड में, उन पर गोलियां चलाते हैं, उग्रवादी हो या अपराधी हो, तो उनको गोली चलाने का राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस जो होता है, तो ये राइट जो है एक आम जनता को भी उपलब्ध है।
जी जी।
आखिर आपको बंदूक, रिवॉल्वर का लाइसेंस तो आर्म्स एक्ट में दिया जाता है एक आम नागरिक को, तो वो अधिकार तो है ही, उसके लिए अलग से ये विशेष अधिकार देने की कोई आवश्यकता तो है नहीं।
जी जी। मतलब सर आप कह रहे हैं कि प्रतिपक्ष के नेता tejashwi yadav जिस तरह से इसका विरोध कर रहे हैं सड़क से सदन तक, तो वो गलत नहीं कर रहे हैं?
विरोध तो चूंकि जनहित में किया जा रहा है और जनता के अधिकारों का हनन की पूरी पूरी संभावना इस पुलिस विधेयक के माध्यम से है। अगर सशस्त्र पुलिस बल नाम दे दिया जाए, वो जिला पुलिस को सहायता करें, जिला पुलिस के काम में छापामारी हो, गिरफ्तारी हो, उग्रवादियों के खिलाफ, जघन्य गिरोहों के खिलाफ, तो ठीक है, लेकिन पावर दे देना अरेस्ट का, सर्च का, और उनको कोर्ट के परव्यू से बाहर कर देना, ये सारे प्रावधान जो है जन विरोधी हैं।
जी जी जी। हमसे बात करने के लिए शुक्रिया सर।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थे बिहार के पूर्व डीजीपी और वर्तमान में RJD के बुद्धिजीवी प्रकोष्ठ के प्रदेश अध्यक्ष ashok_kumar_gupta जी, जिनका कहना था कि ये जो बिहार विशेष सशस्त्र पुलिस विधेयक 2021 है, वो जो है इसके जो पुलिस के जवान होंगे उन्हें ये सुविधा प्रदान करती है कि वे आपके घर बिना वारंट के पहुंच सकते हैं, आपकी तलाशी ले सकते हैं और तो और इनको जिसको आप कहीं चुनौती नहीं दे सकते हैं। तो एक तरह से कह सकते हैं कि सड़क पे खुला सांड छूट जाता है। तो सरकार ने इस विधेयक के जरिए खुला सांड छोड़ने का काम किया है, जो बेहद ही खतरनाक है। Yogesh Chakraborty, Rad Network, Patna.